हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं टाटा की Nexon की वेरिएंट है स्मार्ट प्लस और प्राइस बहुत ही कम है। एक्स शोरूम कीमत की अगर इसकी बात करें तो नौ लाख बीस हज़ार रुपये के समथिंग एक्स शोरूम कीमत आपको देखने को मिलेगी और वहीं पर लगभग लगभग पैंसठ हज़ार रुपये के समथिंग आरटीओ का खर्चा आएगा और इंश्योरेंस आपका छियालीस सैंतालीस हज़ार रुपये के समथिंग इंश्योरेंस का खर्चा आएगा। और इसमें क्या Features मिलेंगे, क्या इसके प्राइस रहने वाले, वो सारी चीज़ एक एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा वीडियो में। अगर आप नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शुरू से आखिर तक वीडियो को ज़रूर देखें। अगर हम इसके इंजन की बात करें तो 1.2 लीटर टर्बो रिवोट्रॉन इंजन मिलता है 1199 सीसी वाला, जो मैक्सिमम पावर एक सौ अट्ठारह पॉइंट सत्ताईस B H P power generate करता है पचपन सौ आर पी एम पर और मैक्सिमम टॉर्क एक सौ सत्तर N M power generate करता है सत्रह सौ पचास आर पी एम से लेकर चार हज़ार आर पी एम के बीच में। तीन सिलेंडर इंजन इस कार के अंदर आपको मिल जाएगा। माइलेज काफ़ी अच्छा है, सत्रह पॉइंट चौवालीस किलोमीटर का कंपनी दावा करती है। टर्निंग रेडियस बहुत अच्छा है क्योंकि बहुत ही जैसे कि पाँच मीटर पॉइंट एक में ये आपको जगह पे मुड़ जाती है। बूट स्पेस काफ़ी है, तीन सौ बयासी लीटर का काफ़ी बड़ा बूट स्पेस इस कार के अंदर मिल जाएगा। अगर हम बात करें इसके साइड की, जैसे कि डिमेंशन और कैपेसिटी की, तो लेंथ उनतालीस सौ पिचासी एम एम, विड्थ अठारह सौ चार एम एम और हाइट इस कार की सोलह सौ बीस एम एम के समथिंग आपको देखने को मिलेगी। और ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी ज़्यादा है जो कि दो सौ आठ एम एम है। व्हील बेस चौबीस सौ अट्ठानवे एम एम इसमें देखने को मिलते हैं। टायर साइज काफ़ी बड़ा है, जैसे कि आपका सोलह इंच का टायर इसमें आपको मिलेगा। आप देख सकते हैं बॉनेट काफ़ी हैवी है यहाँ पर और काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर देखने को मिलता है। जो इसकी एक प्रकार से कहेंगे डीआरएल काफ़ी अच्छे हैं, टाटा की यहाँ पर ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये सारी चीज़ है। और यहाँ पर देखते हैं कुछ इस टाइप से देखने को मिलती है। यहाँ पर एलईडी लाइट इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेंगी, एलईडी डीआरएल देखने को यहाँ पर मिल जाएंगे। तो ये सारी Features यहाँ पर देखने को मिलते हैं। काफ़ी अच्छा लाइटों की प्रोफाइल यहाँ पर दी गई है, तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी परफेक्ट है। अब जैसे कि टायर साइज़ देखेंगे तो जैसे 16 इंच का टायर है, एलॉय व्हील इसमें नहीं मिलते, ग्लाइडिंग है, ऊपर वाइपर है और रेन सेंसर वाइपर नहीं है इसमें, क्योंकि ये थोड़ा नीचे का वेरिएंट है। यहाँ पर ओ आर वी एम पर आप देख रहे हैं तो इंडिकेटर है, O R V M black colour में है, साइड में ग्लाइडिंग दी गई है। तो ये सारी चीज़ है। कीलेस एंट्री इस कार के अंदर आपको मिल जाएगी। तो ये, ये भी एक अच्छा Features है जो कीलेस एंट्री यहाँ पर मिली है। ऊपर की साइड में अगर देखेंगे तो शार्क फिन एंटीना यहाँ पर ब्लैक कलर में आपको देखने को मिल जाएगा। गेट को कर लेते हैं ओपन। ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप से गेट ब्लैक कलर में आपको देखने को मिलेगा। तो ये भी काफ़ी अच्छा है। चारों पावर विंडो इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाती हैं। यहाँ से गेट को ओपन कर सकते हैं। रियर व्यू मिरर को सेट करने का ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पर। ये पावर विंडो का ऑप्शन यहाँ पर मिलता है। अगर नीचे की साइड में अगर यहाँ पर देखेंगे तो कुछ स्पेस, बोतल होल्डर, स्पीकर का ऑप्शन इसमें मिलेगा। सीट एडजस्टेबल है, आगे पीछे आप अपनी आवश्यकता के अनुसार इसके सीट को कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से तो भाई सारी चीज़ें बढ़िया हैं। अंदर और देख लेते हैं बैठकर। यहाँ पर फ्यूल टैंक ओपन करने का ऑप्शन है।
हुड ओपन करने का ऑप्शन है, नीचे तीन पैंडल दिए गए हैं और यहाँ पर एसी वेंट है, की का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। टाटा की ब्रांडिंग यहाँ पर स्टीयरिंग पर मिल जाती है और ये काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। इसको एक बार ऑन करके देख लेते हैं तो कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। आ, ये कुछ इस टाइप से मैं आपको दिखा देता हूँ। मीटर इस टाइप से ओपन हो जाता है और यहाँ पर आपको टचोमीटर मिल जाता है, क्लब कंपार्टमेंट ठीक है, डिजिटल ऑटोमीटर मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। फ्यूल की फ्यूल कैपेसिटी कितनी है, कितने किलोमीटर चलेगा एक लीटर में, ये सारी चीज़ें मिलती हैं। यहाँ से पासिंग दे सकते हैं, लाइटें जला सकते हैं और लेफ्ट साइड से इधर से आप जो है अपने वाइपर को चला सकते हैं। इधर आपका कंट्रोल दिए गए हैं, म्यूज़िक कंट्रोल कर सकते हैं, कॉल को रिसीव कर सकते हैं, डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। सेवन इंच का टच स्क्रीन सिस्टम यहाँ पर मिलेगा, एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले वाला। यहाँ पर मूर्ति रखी हुई है भगवान जी की और ये एसी वेंट यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और नीचे की साइड में देखेंगे तो एसी हीटर का पूरा सिस्टम इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी अच्छी प्रोफाइल है अंदर की भी। और ये कुछ इस टाइप से एसी हीटर का पूरा सिस्टम देखने को मिल जाता है यहाँ पर। और यहाँ से देखेंगे तो hood open, sorry boot space यहाँ से ओपन होता है और ये कुछ इस टाइप से चार्जिंग का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगा कुछ इस टाइप से। और यहाँ पर देखेंगे तो कुछ ये काफ़ी स्मूथ है, इसका जो गियर लीवर है मेरे हिसाब से काफ़ी ठीक है। यहाँ पर मोड दिए गए हैं, इको, नॉर्मल, स्पोर्ट मोड, तीन मोड मिल जाते हैं, हैंड ब्रेक ये मिल जाता है कुछ इस टाइप से। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी हैं। यहाँ पर आपको मिरर मिल जाता है बीच में, लाइट मिल जाएगी, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर परफेक्ट हैं। और ये सनवाइज़र काफ़ी अच्छे हैं, यहाँ पर हैंडल पकड़ कर बैठने के लिए काफ़ी अच्छे हैं और रूफ में चले जाते हैं। एयर बैग इस कार के अंदर आपको मिलेंगे, सिक्स एयर बैग मिल जाते हैं। तो ये भी एक बहुत अच्छी चीज़ है कि सिक्स एयर बैग इस कार के अंदर मिलते हैं और यहाँ पर ट्विटर भी मिल जाते हैं। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी परफेक्ट है, इतने कम प्राइस में इतने अच्छे Features मिलना और टाटा ब्रांडिंग में भाई कोई भी यहाँ पर कटिंग नहीं की गई है। तो ये सारी चीज़ें मिलती हैं। पूरा ये भी ऐसे ही रहने वाला है, बस यहाँ पर जो है O R V M set करने का ऑप्शन नहीं मिलता, पावर विंडो का एक ऑप्शन हो जाता है। और यहाँ पर बैठेंगे तो एसी वेंट मिल जाता है और एयर बैग मिलता ही है। और ये कुछ इस टाइप से स्पेस बच जाता है। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी परफेक्ट है। और ये कुछ इस टाइप से पूरा फ्रंट का देखने को मिलेगा। मैंने अपने चेहरे के सामने बिल्कुल कर रखा है, फेस के सामने, तो ये बॉनेट भी देखने को मिलता है यहाँ से अगर हम देखते हैं तो। तो मेरे हिसाब से तो काफ़ी सही है। ग्लव बॉक्स कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर कुछ भी सामान आप रख सकते हैं इसे ओपन करने के बाद भी। तो अब पीछे की साइड में चलते हैं और पीछे की साइड में हम देखते हैं और हमें क्या-क्या Features यहाँ पर मिलते हैं। जैसे कि कुछ इस टाइप से गेट पे ये सारे Features मिल जाते हैं। जैसे पावर विंडो का एक ऑप्शन ही मिलता है यहाँ पर, ज़्यादा कुछ नहीं मिलता, लेकिन हैंडल काफ़ी मजबूत है। पीछे बैठ के देखेंगे तो स्पेस भी रह जाता है इसमें। तो Nexon में कोई ऐसा नहीं है कि स्पेस कम है, स्पेस काफ़ी ठीक ठाक यहाँ पर देखने को मिलेगा। एयर बैग यहाँ पर भी मिलता है, वहाँ पर भी मिलता है। तो ये सारी चीज़ें ये मिल जाता है। तो सिक्स एयर बैग इसमें मिल जाएंगे आपको।
मेरे हिसाब से परफेक्ट है। सभी सीटों पर सीट बेल्ट का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पर देखेंगे तो हेडरेस्ट मिल जाते हैं। तो मेरे हिसाब से तो भाई ठीक है, आप कमेंट करके बता सकते हैं कैसे आपको ये लगता है। अगर सेफ्टी फीचर की बात करें तो ABS system, centre locking, child safety lock और anti thief alarm, six airbag और इसमें आपको जैसे कि कर्टन एयरबैग भी मिलते हैं, ईबीडी इस और सीट आपको मिलती है, सीट बेल्ट वार्निंग का ऑप्शन मिलता है, डोर अजर वार्निंग और engine immobiliser, electronic stable control, speed alert का सिस्टम, हिल असिस्ट, ऐसे सब फीचर्स मिलते हैं। यहाँ पर फ्यूल टैंक दिया गया है जो कि काफ़ी बड़ा फ्यूल टैंक इसमें देखने को आपको मिलेगा। तो फ्यूल टैंक चौवालीस लीटर का मिल जाता है और कनेक्टेड टेल लैंप यहाँ पर आपको देखने को पूरी मिल जाएगी। तो ये जो लाइट है ये काफ़ी प्रीमियम लुक में देखने को मिलती है कुछ इस टाइप से। पीछे स्पॉइलर भी दिया गया है और नीचे की साइड में ये कुछ इस टाइप से लाइट यानी कि रिफ्लेक्टर दिए गए हैं यहाँ पर और सेंसर पीछे की साइड में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छा है। ग्राउंड क्लियरेंस ये कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। तो वैसे देखने में भी ये पूरी कार भारी भरकम लगती है। Nexon का लोगो है, टाटा की ब्रांडिंग है और यहाँ पर आप देखेंगे तो कुछ इस टाइप से पूरा पीछे का सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। बूट स्पेस इसमें काफ़ी ज़्यादा है, जैसे कि तीन सौ बयासी लीटर का कुछ इस टाइप से आप देख सकते हैं कितना स्पेस है। पार्सल ट्रे है नहीं, ये इसका कवर है और यहाँ पर स्टपनी का टायर रखा हुआ है। मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी अच्छा है और काफ़ी परफेक्ट है। आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अंदर से पूरी कार कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल ही जाएगी। और यहाँ पर हम बात करते हैं जैसे कि चारों पावर विंडो मिलती हैं, पावर स्टीयरिंग मिलता है, तो ऐसे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं। और टॉप स्पीड इस कार की लगभग 180 किलोमीटर पर आवर की आपको मिल जाती है स्पीड, तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ इसमें मिलती है। तो ये मेरे हिसाब से ठीक है। और जैसा कि कम बजट में ये कार आपको मिलती है तो आपको कैसी लगी आप कमेंट करके बता सकते हैं। मुझे तो भाई ठीक लगी। और इसमें जैसा कि आप देखेंगे तो मेरे हिसाब से कोई भी फीचर्स में ऐसा नहीं है कि इतने पैसों में कोई फीचर्स में कटौती की गई है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।